सभी को नमस्कार, मैं चंद्रकला शर्मा, सहायक आचार्य, राजनीति विज्ञान, श्री कल्याण राजकीय कन्या महाविद्यालय सीकर। आज हम इलेक्शन कमीशन पर डिस्कस करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि चुनाव जो होते हैं, वो लोकतांत्रिक देश के प्राणों के समान होते हैं। मतलब निर्वाचन के द्वारा ही हम अपनी सरकार को पूर्णता प्रदान करते हैं। अर्थात निर्वाचन के माध्यम से ही हम अपनी सरकार को वैधता देते हैं और सरकार को अपने प्रति उत्तरदायी बनाते हैं। भारत सहित विश्व के विभिन्न लोकतांत्रिक देशों में चुनाव की प्रक्रिया के माध्यम से सरकार का निर्माण किया जाता है, चाहे वो प्रत्यक्ष रूप से हो, चाहे वो अप्रत्यक्ष रूप से। भारत में भी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों ही प्रकार की निर्वाचन पद्धतियों को अपना रखा है। भारत में समस्त प्रकार के निर्वाचन का संचालन या चुनावों का संचालन जो है, एक निर्वाचन आयोग के माध्यम से किया जाता है। निर्वाचन आयोग समय समय पर केंद्र में विभिन्न राज्यों की व्यवस्थापिका के और लोकल बॉडीज, स्थानीय स्वशासन के संबंध में भी अपने अपने जब उनका जो समय होता है उसके हिसाब से निर्वाचन का कार्य वैध तरीके से संपन्न करवाता है। अब हम भारत में निर्वाचन आयोग क्या है, कैसे इसका गठन किया गया, क्या इसके कार्य है, निर्वाचन की प्रक्रिया कैसे चलाता है, इसके बारे में हम अपन अध्ययन करेंगे। भारतीय संविधान के भाग अनुच्छेद 324 के अंतर्गत निर्वाचनों का निरीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण करने के लिए निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई थी। निर्वाचन आयोग में एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य उतने निर्वाचन आयुक्त होते हैं जिन्हें राष्ट्रपति समय समय पर मनोनीत करता है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति जो है संसद द्वारा निर्मित किसी विधि के अधीन रहते हुए राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है। राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग के परामर्श से ही अन्य राज्यों में प्रादेशिक आयुक्त की आयुक्तों को भी नियुक्त करता है, जैसा कि वो आवश्यक समझे।
मुख्य निर्वाचन आयुक्त को अपने पदों से उन्हीं कारणों और उन्हीं रीतियों के माध्यम से हटाया जाता है, जिन कारणों से सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश को हटाया जा सकता है। अर्थात वित्तीय अनियमितता, असमर्थता, सिद्ध कदाचार आदि के आधार पर राष्ट्रपति के आदेश के द्वारा मुख्य निर्वाचन आयुक्त को अपने पद पद से हटाया जा सकता है। और इसके लिए जो प्रक्रिया अपनाई जाती है, उसे हम महाभियोग की प्रक्रिया के नाम से जानते हैं, जो संसद के अंतर्गत चलाई जाती है। राष्ट्रपति अगर चाहे तो महाभियोग की जो प्रक्रिया संपन्न हो जाती है तो उसके बाद में राष्ट्र ये निर्वाचन आयुक्त को जो है, उसके पदच्युति के आदेश भी जारी कर देता है और उसको अपने पद से मुक्त कर देता है। भारत में हम देखें तो सन उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार संविधान के अंतर्गत निर्वाचन आयोग का गठन किया गया था। तब निर्वाचन आयोग एक सदस्यीय आयोग के रूप में कार्य करता था। लेकिन उन्नीस सौ नवासी में राष्ट्रपति वेंकटरमण ने निर्वाचन आयोग को एक सदस्य से हटाकर इसके अंतर्गत इसको बहुसदस्यीय आयोग बनाने का प्रस्ताव पारित करवाया और निर्वाचन आयोग में अन्य आयुक्तों की नियुक्ति की जाने लगी। अनुच्छेद 324 भी यही कहता है कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सलाह को सलाह देने के लिए व सहायता करने के लिए अन्य आयुक्तों की भी नियुक्ति की जाएगी। यद्यपि कुछ परिस्थितियाँ ऐसी भी बनी कि वो बहुसदस्यीय आयोग से फिर एक सदस्यीय आयोग बन गया, लेकिन वर्तमान में अगर हम देखें तो निर्वाचन आयोग जो है वो बहुसदस्यीय निर्वाचन आयोग है और केंद्र सरकार ने एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को एक अधिसूचना को जारी करके निर्वाचन आयोग को बहुसदस्यीय निर्वाचन आयोग बना दिया था। अब इस निर्वाचन आयोग, इस उद्घोषणा के बाद में निर्वाचन आयोग में एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो अन्य आयुक्त नियुक्त किए जाते हैं। इनकी सेवा शर्तें, वेतन, भत्ते सब संसद के द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। तथा निर्वाचन आयोग, आयुक्त की जो सेवानिवृत्ति की आयु है, वह भी पैंसठ वर्ष कर दी गई है। अब हम देखें तो ये इलेक्शन कमीशन या चुनाव आयोग क्या-क्या कार्य करता है।
निर्वाचन आयोग जो है, चुनाव से संबंधित समस्त व्यवस्था करता है और इस संबंध में उसके विभिन्न प्रकार के कार्य है, जैसे चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन या सीमांकन करना, संपूर्ण देश में मतदाता सूचियाँ तैयार करवाना, विभिन्न राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना, राजनीतिक दलों को आरक्षित चुनाव चिन्ह प्रदान करना और कुछ अर्ध न्यायिक कार्य भी इसके द्वारा किए जाते हैं। इन आवश्यक और अनिवार्य कार्यों के साथ साथ निर्वाचन आयोग कुछ अन्य कार्य भी करता है, जैसे राजनीतिक दलों के आचार राजनीतिक दलों के लिए आचार संहिता का निर्माण करना, राजनीतिक दलों को आकाशवाणी या सोशल मीडिया के माध्यम से चुनाव प्रचार की सुविधा दिलवाना, उम्मीदवारों द्वारा किए जाने वाले व्यय की राशि को निश्चित करना, मतदाताओं को राजनीतिक प्रशिक्षण देना, चुनाव याचिकाओं आदि के संबंध में सरकार को आवश्यक परामर्श देना। इसके साथ साथ यह आयोग चुनाव प्रक्रिया में सुधार के लिए भी अपने समय समय पर सुझाव देता है। संपूर्ण देश के लिए चुनाव की व्यवस्था निर्वाचन आयोग के माध्यम से ही की जाती है। हाल ही में निर्वाचन आयोग के गठन में सुधार हेतु कुछ सुझाव भी दिए गए हैं। जैसे, जैसा कि हम जानते हैं कि चुनाव आयोग जो है, बहुसदस्यीय आयोग है और इसमें तीन से पाँच तक स्थायी सदस्य हो और चार चुनाव आयुक्त इसका अध्यक्ष हो। अब तक इसमें दो ही सदस्य होते हैं तो इनकी संख्या बढ़ाकर पाँच की जानी चाहिए। चुनाव आयोग के सदस्यों की नियुक्ति एक ऐसी समिति के द्वारा की जाए जिसके सदस्य मुख्य न्यायाधीश, प्रधानमंत्री और संसद में विपक्ष के नेता हों। राज्य स्तर पर भी इसी प्रकार का चुनाव आयोग हो, उसका इसी अनुरूप गठन किया जाए। नंबर चार, आयोग की निष्पक्षता को बनाए रखने के लिए इसमें वर्तमान या सेवानिवृत्त प्रशासनिक अधिकारियों को नियुक्त न कर सेवानियत उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को ही नियुक्त किया जाना चाहिए ताकि इसकी निष्पक्षता पर किसी प्रकार का संदेह नहीं किया जा सके। उपचुनाव के बारे में निर्णय लेने की अंतिम शक्ति निर्वाचन आयोग में ही निहित हो, ना कि सत्तारूढ़ दल की इच्छा पर।
निर्वाचन आयोग से निवृत्त होने वाले आयुक्तों को भविष्य में किसी भी प्रकार के लाभ के पद पर नियुक्त नहीं किया जाए। ये कुछ ऐसे सुझाव थे जो निर्वाचन आयोग के पुनर्गठन के संबंध में विभिन्न समितियों के द्वारा दिए गए। अब निर्वाचन आयोग के गठन की रूपरेखा के आधार पर हम कह सकते हैं कि भारत में अब तक जितने आम चुनाव हुए, उन सभी में निर्वाचन आयोग का एक बहुत सकारात्मक योगदान रहा है। आयोग के चुनौतीपूर्ण कार्य को देखते हुए कहा जा सकता है कि निर्वाचन क्षेत्र में परिसीमन से लेकर निर्वाचक अधिनिर्णय तक के कार्य को निर्वाचन आयोग ने सामान्यतः कार्यकुशल, निष्पक्षता और ईमानदारी के साथ में संपन्न किया है। और निर्वाचन आयोग के इन्हीं कार्यों के आधार पर भारत में अब तक निष्पक्ष रूप से सरकार का गठन किया गया है और सरकार को वैधता प्रदान की गई है।